Hello and welcome back to ParkWay Education. आज हम बात करने वाले हैं FUTURE PERFECT TENSE के बारे में। ये इस सीरीज़ का पार्ट ट्वेल्व है। हम इस सीरीज़ में हर एक टाइप के टेंस को अच्छे से डिटेल में पढ़ रहे हैं। हमने अभी तक के हर टाइप के पास्ट टेंस और हर टाइप के प्रेजेंट टेंस को डिटेल में पढ़ लिया है। हमने सिंपल फ्यूचर और फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस भी पढ़ लिया है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं FUTURE PERFECT TENSE की। It is indicating something that will happen in the future, but that something will have ended. For example, you will have worked 10 hours by Saturday. इसका मतलब हुआ कि हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, पर वो फ्यूचर का भी फ्यूचर है। For example, you will have worked ten hours by Saturday, मतलब सैटरडे आने वाला है और अभी तक के हमने टेन आवर्स वर्क करा भी नहीं है, वो भी फ्यूचर है, पर वो फ्यूचर का भी फ्यूचर है। For example, I will have eaten dinner by nine, मतलब हम ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि हम नौ बजे तक के डिनर खा लेंगे। अभी भी हमने डिनर नहीं करा है, डिनर भी हम बाद में ही करेंगे, पर उस बाद के भी बाद में हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि I will have eaten dinner by nine. तो ऐसे चीज़ों को हम फ्यूचर परफेक्ट में बोलते हैं। अब हम देखते हैं subjects used in FUTURE PERFECT TENSE, मतलब हम FUTURE PERFECT TENSE बोलते समय कौन से कौन से सब्जेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं। तो हम I, she, he, you, they, we, ये सारे सब्जेक्ट्स ही यूज़ कर सकते हैं। यही सारे सब्जेक्ट्स हम पास्ट और प्रेजेंट टेंस में भी यूज़ करते हैं। अब हम देखते हैं कि जब भी हम FUTURE PERFECT TENSE में बात करते हैं तो उसका फॉर्मेट क्या होता है। तो सबसे पहले हमारा सब्जेक्ट आता है, उसके बाद में हम विल हैव लगाते हैं और लास्ट में आता है हमारा verb in the past participle form. अब हम देखते हैं perfect future tense for different types of sentences, मतलब जब हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस में बात करते हैं तो FUTURE PERFECT TENSE कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि कितने टाइप के सेंटेंसेस होते हैं और वो क्या होते हैं। तो there are three types of sentences, questioning, positive और नेगेटिव। इसको याद करने के लिए हम इसे ऐसे समझते हैं कि अगर हम किसी से कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो वो एक क्वेश्चनिंग टाइप का सेंटेंस हुआ। अब अगर जो सामने वाला है वो हाँ या यस के इम्पैक्ट में आंसर करता है तो वो एक पॉजिटिव टाइप ऑफ सेंटेंस हुआ। पर अगर वो नहीं या ना के फॉर्म में आंसर करता है तो वो एक नेगेटिव टाइप का सेंटेंस हुआ।
तो अब पॉजिटिव टाइप के सेंटेंस के लिए हम FUTURE PERFECT TENSE कैसे लगाते हैं ये देख लेते हैं। तो उसमें जो कंस्ट्रक्शन होता है वो एकदम नॉर्मल ही होता है। सब्जेक्ट आता है पहले, फिर आता है will have और लास्ट में आता है verb in the past participle form. For example, I will have worked for three years, मतलब मैं यहाँ पे तीन साल काम कर चुकी होंगी। अब हम देखते हैं for negative sentences. Negative sentences में जैसे मैंने आपको बताया कि नहीं का इम्पैक्ट होता है, तो वो नहीं का इम्पैक्ट हम विल के साथ में नॉट जोड़ के लगाते हैं। तो इसका कंस्ट्रक्शन होता है पहले सब्जेक्ट, फिर will not have और फिर verb in the past participle form.
Past participle दो टाइप के होते हैं, एक रेगुलर और एक इरेगुलर। रेगुलर में नॉर्मल वर्ब्स आते हैं, जो उनका पास्ट टेंस होता है वही उनका पास्ट पार्टिसिपल भी होता है। पर इरेगुलर टाइप में जो सिंपल होता है, पास्ट सिंपल, उनका पास्ट पार्टिसिपल कुछ अलग होता है। फॉर एग्जाम्पल ये लिस्ट है, वॉज में जैसे बीन हो जाता है, केम का कम हो जाता है, डिड का डन हो जाता है, एट का ईटन हो जाता है, मेड का मेड ही रहता है, सॉ का सीन हो जाता है या टुक का टेकन हो जाता है और रोट का रिटन हो जाता है। ऐसे कई सारे वर्ड्स हैं जिनके पास्ट पार्टिसिपल उनके सिंपल पास्ट से अलग होते हैं, उनको हम इर्रेगुलर टाइप में कैटेगराइज करते हैं।
अब हम देखते हैं questioning sentences in future perfect tense. तो इसमें जो फॉर्मेट होता है वो पूरा चेंज हो जाता है। पहले सब्जेक्ट आता था, अब यहाँ पे सब्जेक्ट बीच में आ रहा है और विल पहले आ रहा है। तो इसका कंस्ट्रक्शन होता है पहले विल, फिर सब्जेक्ट have, उसके बाद में verb in the past participle form. तो इसका एग्जाम्पल हो गया will you have arrived by seven. हम यहाँ पे पूछ रहे हैं क्या तुम सात बजे तक के वहाँ पे पहुँच जाओगे। अब हम देखते हैं कॉन्ट्रैक्शंस। कॉन्ट्रैक्शंस का मतलब होता है किसी चीज़ को कम कर देना या छोटा कर देना। कॉन्ट्रैक्शंस को हम शॉर्ट फॉर्म्स भी बोल सकते हैं। For example I will, I will का शॉर्ट फॉर्म या कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा आई अपोस्ट्रोफी एल एल। तो अगर हम इसे सेंटेंस में यूज़ करें किसी, तो वो ऐसा हो जाएगा I will have worked, और हम इसे प्रोनाउंस करेंगे I will have worked in the contracted form. उसके बाद में अगर हम इसी को नेगेटिव टाइप के सेंटेंस में कॉन्ट्रैक्शन यूज़ करने की कोशिश करते हैं तो I will not have आता है। तो हम यहाँ पे I won't भी लगा सकते हैं या I will not भी लगा सकते हैं। हम दोनों तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्शन को, और दोनों ही तरीके बिल्कुल सही होंगे। यहाँ पे मैंने I will को ही कॉन्ट्रैक्ट करके लिखा है, पर आप I won't भी लिख सकते हैं।
इसी के साथ हम हमारी ये वीडियो एंड करते हैं। I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। हम हमारे चैनल पे जितने भी वीडियोस हैं उन सब के कमेंट्स को रिप्लाई ज़रूर करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल ParkWay EDUCATION को सब्सक्राइब करना।